नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक राज एंड आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Terra Luna Classic के बारे में। प्राइस प्रेडिक्शन करेंगे इस कॉइन की। हालांकि दोस्तों कल भी मैंने इस कॉइन का प्राइस प्रेडिक्शन किया था, यहाँ पर देखेंगे Terra Luna Classic के बारे में, लेकिन ये प्रेडिक्शन मेरी नहीं थी बल्कि बहुत सारे एनालिस्ट है जिनका प्रेडिक्शन मैंने आप लोगों को दिखाया था। ये 2027 तक का प्रेडिक्शन मैंने कल वाले वीडियो में आप लोगों को बताया था, बहुत सारे एनालिस्ट ने जो किया मैं आप लोगों के सामने बताया। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं अपना खुद का प्राइस प्रेडिक्शन करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो होगी इंटरेस्टिंग, अगर आप इंटरेस्ट रखते हो Terra Luna Classic के बारे में, अगर आप भी फ्यूचरिस्टिक है तो एग्जैक्टली क्या होने वाला है Terra Luna Classic के बारे में, कहाँ तक जाएगी इसकी प्राइस। और मैं 2027 या 2030 तक का प्राइस प्रेडिक्शन इस वीडियो में नहीं करूंगा, बल्कि दोस्तों 2025 तक, क्योंकि 2025 बार बार मैं क्यों आप लोगों को बोलता हूं, क्योंकि 2025 के एंड तक में जो बुल मार्केट आना था, बुल बुल ट्रेंड जो आएगी मार्केट में, वो 2025 तक के एंड तक में रहने वाली है, फिर उसके बाद बियर मार्केट स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी प्रेडिक्शन 2027, 28 एंड 30 के लिए करना सही नहीं रहेगा। सबसे पहले हम करेंगे 2025 के एंड तक में कि 2025 तक में हर कॉइन, या हम बात कर ले Terra Luna Classic, तो ये कहाँ जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ देते हैं, क्योंकि वीडियो हो गया इंटरेस्टिंग, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब राइट now, और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि बहुत सारे अपडेट जो होते हैं यहीं पर शेयर किए जाते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अब दोस्तों बात करेंगे Terra Luna Classic के बारे में। तो इसके बारे में अगर प्राइस प्रेडिक्शन हो रही है या किसी भी कॉइन के बारे में बारे में प्राइस प्रेडिक्शन होगी तो उसकी हिस्ट्री को देखना सबसे पहले ज़रूरी होती है कि अब तक उसने क्या किया, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो टेरा लूना जो है आज क्लासिक हो गया इसका नाम, पहले लूना था, टेरा था। तो ये 2019 में इसकी लॉन्चिंग की गई थी, इसकी कॉइन की लॉन्चिंग की गई थी। उस समय जो प्राइस चल रही थी ना 0.2 के अप्रॉक्स में चल रही थी, एग्जैक्टली नहीं है बट उसी के इर्द गिर्द में 2019 में इसकी लॉन्चिंग के टाइम में प्राइस थी 0.2 डॉलर के करीब में, ठीक है। 2019 के स्टार्टिंग में ही इसकी लॉन्चिंग हुई थी। एंड देखा ये गया है कि ये अप्रैल तक, ठीक है, तीन सालों के अंदर, ये तीन सालों के अंदर ये जो है एक सौ एक सौ उन्नीस डॉलर तक अपना नया ऑल टाइम हाई सेट किया था अप्रैल मंथ में 2022 की। 2022 में अप्रैल मंथ में 119 डॉलर तक गया। अब ये देखेंगे कि ये कॉइन जो है 0.2 से 119 डॉलर तक जाने के लिए कितना ये अब तक पंप ले चुका था। ये 595x तक ग्रोथ लिया। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, यहाँ पर साफ आपको दिख रहा होगा कितना ग्रोथ लिया है ये ये ग्रोथ लिया जो 595x।
तो ये हो गई इसकी इनिशियल। देखिएगा जब भी आप अगर पूरा रिकॉर्ड पूरा हिस्ट्री आप चेक करोगे ना कि जब भी कोई भी कॉइन पंप लेती है तो वो बुल मार्केट में जब बुल ट्रेंड चलती है उसी समय पंप लेती है। और ये भी हकीकत है कि जब भी कोई भी कॉइन हो, जब वो पहला बार बुल ट्रेंड में आती है और जितना पंप लेना था तो जो फर्स्ट टाइम पंप लेगी सेकेंड टाइम उतना पंप आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि first time Terra Luna bull market में आई। बुल मार्केट कब था दोस्तों? 2021। 2021 में हर कॉइन ने अपना नया ऑल टाइम हाई सेट किया था। तो टेरा लूना जो है, टेरा लूना ने भी 2021 के एंड तक में ऑल टाइम हाई सेट किया था, लेकिन तो अप्रैल में भी इसने काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ लिया था, ठीक है। क्योंकि देखा यह जाता है कि जब भी बिटकॉइन में हाफिंग होती है तो एक से डेढ़ सालों तक हर कॉइन में पंपिंग होती है। कुछ कॉइन एक साल के भीतर नया ऑल टाइम नया ऑल टाइम हाई सेट करता है तो कुछ डेढ़ साल के अंदर करता है। तो टेरा लूना जो है डेढ़ सालों तक समय लगाई है और डेढ़ सालों के अंदर जो है एक सौ उन्नीस डॉलर तक गई है और ये रिटर्न्स जो है पाँच सौ पंचानवे एक्स तक गई, ठीक है, ये हो गई। अब उसके बाद क्या हुआ था, नेक्स्ट मंथ अप्रैल में टेरा जो है कोलैप्स हो गई और ये अपना एक ऑल टाइम लो सेट कर दिया, यानी पूरा बॉटम में धराशायी हो गया था। तो उस समय जो इसकी प्राइस चली गई थी, उस समय आप प्राइस जो चली गई थी जीरो पॉइंट चार जीरो देखने को मिल गया यहाँ पर, जहाँ एक सौ उन्नीस डॉलर था, यहाँ से सीधा गिर के ये देखेंगे अगले ही मंथ में सिर्फ एक महीने यानी अप्रैल में ये ऑल टाइम हाई सेट किया और मई में जो है चार जीरो ऐड हो गई इसके अंदर और फोर थ्री पे ट्रेड करने लगा। और अभी जो आप करेंट में प्राइस देख रहे हैं, ठीक है, ये करेंट में प्राइस चल रही है, ये चल रही है zero point three time zero two six, यानी यहाँ से आप देखोगे तो अब तक जो है ये कॉइन सिक्स एक्स तक ऑलरेडी पंप ले चुका है, ठीक है, सिक्स एक्स तक ऑलरेडी ये पंप ले चुका है। स्टार्टिंग में जब ये लॉन्च की थी इस प्राइस पे ऑल टाइम हाई सेट किया, 555 एक्स तक का ग्रोथ लिया, धराशायी हुआ, धराशायी के बाद अभी करेंट प्राइस जो है सिक्स एक्स तक ग्रोथ लिया। अब देखेंगे बहुत सारे लोग जो है ये प्रेडिक्शन लगा रहे हैं कि तीन चार सालों के अंदर बहुत जल्द जो है ये लूना की प्राइस जो है एक डॉलर टच कर जाएगी। तो सबसे पहले क्लियर कर दूं कि एक डॉलर जाने के लिए जो अभी करेंट में प्राइस चल रही है इसकी, तो एक डॉलर जाने के लिए लूना के प्राइस एक डॉलर जाने के लिए इसको जो है तीन हज़ार आठ सौ छियालीस गुना पंप करना पड़ेगा, तीन हज़ार आठ सौ छियालीस गुना, यानी अगर परसेंटेज में बोलेंगे दो, दोस्तों तो आप देख ले, कैलकुलेट कर ले, दो जीरो ऐड कर देंगे, ठीक है। तो इतना परसेंट इसको ग्रोथ लेना पड़ेगा, यानी तीन लाख चौरासी हजार छः सौ परसेंट पंप लेगा तब जाके एक डॉलर होगी, जो तीन सालों के भीतर इम्पॉसिबल है, कभी भी नहीं जाएगी एक डॉलर तीन सालों के अंदर 2025 के एंड तक का मैं बता रहा हूँ। चाहे इसके अंदर बर्निंग फीचर भी स्टार्ट हो जाएगी, जो जैसा कि प्रपोजल आ रहा है बर्निंग का, तो बर्निंग फीचर भी ऐड हो जाएगी, तब भी ये जो है तीन सालों के अंदर एक डॉलर नहीं जाएगी। जो लोग सोच रहे हैं एक डॉलर का एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं तो मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल नहीं जाने वाली है। बाकी आप हर हर किसी का अपना अपना रिसर्च होता है।
अब दोस्तों देखा ये भी जाता है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बोला कि कोई भी कॉइन जब लॉन्च होती है तो लॉन्च के बाद जब पहला बार बुल ट्रेंड में आती है, जैसा कि बिटकॉइन में हाफिंग होती है, हाफिंग के बाद बुल ट्रेंड में जैसी आती है तो बुल ट्रेंड में आने के बाद सबसे ज़्यादा वो एक्स, सबसे ज़्यादा एक्स रिटर्न देती है, यानी सबसे ज़्यादा वो हाई रिटर्न देती है। उतना रिटर्न फिर दोबारा किसी भी बुल रन में, किसी भी बुल ट्रेंड में नहीं देती है। ये रिकॉर्ड है। जैसे बिटकॉइन का भी देखेंगे तो पहला जब उसमें बुल ट्रेंड आई थी हाफिंग के बाद, उसने हंड्रेड एक्स तक का ग्रोथ दिया था, लेकिन अगले बुल ट्रेंड में क्या हुआ था, थर्टी एक्स तक दिया, ठीक है, थर्टी एक्स दिया। फिर उसके बाद नेक्स्ट बुल रन में नाइन एक्स तक का दिया था, और अगले बार जो होने वाली है वो थ्री एक्स से ज़्यादा नहीं वो पंप करेंगे, थ्री एक्स ही बुल रन में वो ट्रेंड करेगी हाफिंग के टाइम में। तो याद रखिएगा ये रिकॉर्ड है कि जब भी कोई भी कॉइन लॉन्च होती है तो बुल ट्रेंड में जो फर्स्ट टाइम वो जितना पंप करता है उतना पंप दोबारा आप नहीं देखने को मिलेगा। तो ये क्लियर है कि नेक्स्ट टाइम जो ये बुल रन में जब ये Luna Classic आएगी तो ये पाँच सौ पंचानवे एक्स भी देना डाउट है इस कॉइन में कि पाँच सौ पंचानवे एक्स भी नहीं देगी। जब इतना नहीं देगी तो तीन हज़ार आठ सौ अड़तालीस, तीन हज़ार आठ सौ, आठ सौ छियालीस एक्स कहाँ से देगी? तो एक डॉलर तो इम्पॉसिबल है, लेकिन क्या पॉसिबिलिटी है कि एक रुपया जा सकती है? तो यस, इसके अंदर दोस्तों एक रुपया जाने के लिए इसको मात्र जो है फिफ्टी एक्स, अभी के करेंट प्राइस से फिफ्टी एक्स अगर ये ग्रोथ लेगी तो एक रुपया को टच इजी तरीके से कर सकती है, ठीक है। फिफ्टी एक्स तक ये इजी, इजी तरीके से ग्रोथ लेगी। ऑलरेडी ये छः एक्स ले चुकी है, ठीक है ना, पहले ले चुकी है, लेकिन यहाँ से भी इस प्राइस से भी फिफ्टी एक्स लेगी तो वन रुपया जा सकती है। तो क्या ये पॉसिबिलिटी है? तो है, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो इथेरियम, क्योंकि सेम चीज़ें आप अगर देखोगे तो घटना घटी थी इथेरियम के साथ भी। 2016 में इथेरियम जो है, इथेरियम के अंदर भी हैकिंग हुई थी और उस समय जो है 2016 में जुलाई मंथ में इस, इसकी प्राइस जो है 0.6 के करीब में थी। और इथेरियम की करेंट में प्राइस अगर देखेंगे तो करेंट में प्राइस नहीं, क्योंकि जब ये हैकिंग हुई तो हैकिंग के बाद नेक्स्ट बुल रन में यही कॉइन जो है आप देखेंगे कि 43.7 डॉलर तक चली गई थी, यानी ऑलमोस्ट जो है 72x ग्रोथ लिया था। सेम घटना इथेरियम के साथ भी हुई और यहाँ भी अपने बॉटम लेवल से बुल रन में ये 72x तक ग्रोथ लिया था, 43.7 डॉलर तक गई थी। आप चेक कर लेना, ठीक है, आप चेक करना 43.7 डॉलर तक ये जा चुकी थी। तो ये जो है 72x 43.7 डॉलर तक गई थी और 72x तक का ग्रोथ दिया था बुल रन में आने के बाद। जब ये इसके अंदर क्रैश हुआ, इथेरियम क्रैश हुआ और दो भागों में डिवाइड हुआ, एक Ethereum classic हो गया जो पुराना इथेरियम था Ethereum classic, और नया इथेरियम जो अभी करेंट का इथेरियम आपको दिख रहा है, दिख रही है, ठीक है। तो 72x तक का ये ग्रोथ लिया। तो जब सेम चीज़ें रिपीट हुई इथेरियम जो टॉप ऑल्ट कॉइन की गिनती में आती है, ये 72x ग्रोथ लिया उस समय नेक्स्ट बुल रन में, तो फिर ये टेरा जो है कैसे इतना ग्रोथ ले सकते हैं? इम्पॉसिबल है, ठीक है, ये इम्पॉसिबल है इतना ग्रोथ लेगी, ठीक है।
लेकिन इसके अंदर जो नया चीज़ क्या देखने को मिल रहा है, Terra Luna Classic के अंदर नया चीज़ क्या देखने को मिल रहा है, तो नया दोस्तों इसके अंदर ये है कि इसके अंदर बर्निंग की बात की जा रही है, ठीक है। इसके अंदर बात हो रही है, बर्निंग प्रपोजल रखी जा रही है, हालांकि अभी पास हो ही नहीं है अभी तक। जो है Terra Luna Classic के जो कम्युनिटी है वो अपने से खुद से ही वो बर्निंग कर रहे हैं और अब तक जो है थ्री बिलियन, सिर्फ चार महीने में three billion LUNC Luna Classic को वो बर्न भी कर चुके हैं। और, और दोस्तों ये बात हो रही है कि 1.2 का रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि 1.2% टैक्स बर्न किया जाए। जब भी ट्रांजैक्शन हो, हर ट्रांजैक्शन का 1.2% Luna Classic की बर्निंग हो, चाहे वो Luna Classic किसी भी चेन पे हो, किसी भी एक्सचेंज पे हो, हर एक्सचेंज जो है इस, इस टैक्स बर्न को एक्सेप्ट करे। तो ऐसा प्रपोजल गई है, अभी प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं किया गया है। अगर एक्सेप्ट हो जाता है, अगर एक्सेप्ट हो जाता है तो दोस्तों ये जो है अभी जो हम उम्मीद कर रहे हैं कि ये अभी उम्मीद जो कर रहे हैं कि ये अभी छः गुना गई है, अगर आगे ये बहत्तर एक्स और सत्तर से अस्सी एक्स मान लेते हैं कि यह और आगे ग्रो करेगी, तो हो सकती है अगर इसके अंदर बर्निंग एक्सेप्ट हो जाए तो ये जो है टू एक्स और हो सकती है, यानी डेढ़ सौ गुना और ये ग्रोथ ले सकती है अभी से तीन सालों के अंदर। मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, मैक्सिमम अगर ग्रोथ लेगी तो डेढ़ सौ एक्स से ज़्यादा ये ग्रोथ नहीं ले पाएगी अगर बर्निंग भी एक्सेप्ट हो जाएगी। ओवरऑल अगर मैक्सिमम मैक्स टू मैक्स भी अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये 200x तक जाएगी, 200x तक। इससे ज़्यादा कहीं से भी नहीं लग रहा है कि इथेरियम, इथेरियम नहीं, Luna Classic की प्राइस जो है आने वाला तीन सालों के अंदर जाएगी। तो नेक्स्ट बुल रन में अभी जो करंट में प्राइस चल रही है उससे डेढ़ सौ से दो सौ एक्स तक हम एक्सपेक्ट करेंगे, डेढ़ सौ से दो सौ एक्स तक एक्सपेक्ट करेंगे। लेकिन ये कब करेंगे? जब बर्निंग फीचर ऐड हो जाएगी, हर एक्सचेंज जो है इसको एक्सेप्ट कर लेगा। अभी देखेंगे न्यूज़ भी आ रही है, यहाँ पर आप देख लो कि यूके बेस्ड जो एक्सचेंज है, यहाँ पर देखेंगे बाई फाइव एक्सचेंज का नाम है, UK king, United Kingdom based crypto currency exchange by five announce किया है कि ये जो है टैक्स बर्न जो 1.2% जो है ऑल Terra Luna Classic का जो ट्रांजैक्शन होगा इसका टैक्स बर्न इंप्लीमेंट करेगी। तो ये पहला कदम दिख रहा है। अगर इसी तरीके से बाइनेंस भी एक्सेप्ट कर लेती है तब दोस्तों वहां पर दिखेगी कि ये कॉइन जो है 200x तक ग्रोथ ले सकती है। तो अभी जो करंट में प्राइस चल रही है तो 200x अगर ग्रोथ लेती है तो आप कैलकुलेट कर लेना कि प्राइस कहाँ जाएगी, ठीक है। 200x तक अगर ग्रोथ लेती है तो प्राइस कहाँ जाएगी आपको हम अभी ऑनलाइन ही कैलकुलेट ही करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर अभी करंट में प्राइस चल रही है zero point triple zero two six into अगर टू हंड्रेड एक्स ग्रोथ लेती है तो इसकी प्राइस जीरो पॉइंट जीरो फाइव तक जा सकती है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव तक जाएगी तीन सालों में, यानी नेक्स्ट बुल रन में ये जाएगी दोस्तों। तो इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, एक रुपया तो चली जाएगी लेकिन एक डॉलर इम्पॉसिबल दिख रही है। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं Luna Classic के बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।